Hello friend, welcome to my channel. तो आज हम बनाएँगे आंवले की khatti meethi गोलियाँ। तो उसके लिए मैंने एक किलो आंवले ले लिए हैं, इन्हें अच्छे से धो लिया है। अब धो के इनको थोड़ा सा हम उबालेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये सब उबल चुके हैं। अब इनकी हम क्या करेंगे, सबकी गुठलियाँ निकाल लेंगे। बस एक एक करके हमें सभी गुठलियाँ निकाल लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, सभी गुठलियाँ निकल गई हैं। अब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे, बारीक पेस्ट बनाएँगे। अब कढ़ाई रख लेंगे हम। अब कढ़ाई में डालेंगे हम चार मसाले, कलौंजी, जीरा, सौंफ और अजवाइन, और इनको हल्का सा हमें भून लेना है और निकाल के हम इसको अच्छे से हाथ से क्रश करेंगे। अब इसमें मैंने गुड़ डाला है। मैंने एक किलो आंवले लिए हैं तो एक किलो गुड़ लिया है। इसको बस दो चार बूंद पानी डालेंगे, इसको अच्छे से मेल्ट करेंगे। देखिए धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू हो गया है। अब बस मेल्ट हो गया, इसको थोड़ा पकाएंगे हम और इसको चलाते रहेंगे। और अच्छे से बबल्स आ गए हैं इसमें। अब इसे हम पानी में डाल डाल के देखते रहेंगे। जब तक ये कटकट की आवाज़ ना करने लगे तब तक हमें गुड़ को पकाना है, वरना हमारी जो आंवले की हमने जो गोलियाँ बनानी है गोल गोल, वो बन नहीं पाएंगी। और इसको चलाते रहेंगे। अब बस हमने जो आंवले का पेस्ट बनाया था वो अब इसमें डाल देंगे और दोनों को अच्छे से मिक्स करके पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। अब बस चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है ये। और आप इसको छः महीने, सात आठ महीने तक रख के आराम से खा सकते हैं और बहुत हेल्दी भी होता है। गर्मी के दिनों में तो ये बहुत ही फ़ायदा करेगा। और हमने जो मसाले क्रश किए थे वो सभी इसमें डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिलाएंगे। और इसको हमें तब तक पकाते रहना है जब तक ये थिक ना हो जाए, गाढ़ा ना हो जाए। आप देखिए बिल्कुल ऐसे फॉर्म में आ गया है जैसे कि ये च्यवनप्राश हो, लेकिन हमें च्यवनप्राश नहीं, हमें इसकी गोलियां बनानी है, गोल गोल khatti meethi गोलियां। और चाहें तो आप इसको ऐसे जैम के रूप में भी रख सकते हैं, ब्रेड पे लगाइए, रोटी पे लगा के खाइए, बहुत ही बढ़िया टेस्टी इसका फ्लेवर है। और बस पकाते रहेंगे, ऑलमोस्ट पूरा पक चुका है। और फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और बस देखिए पूरा हमारा तैयार हो चुका है। अब इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे हम। बस चलाते हुए पूरा हो गया हमारा तैयार। अभी कढ़ाई में जमने लगा है।
बस इसको हमें अब कढ़ाई पे, गैस पे से उतार लिया हमने कढ़ाई। अब इसको थोड़ा सा हाथ में घी लगाना है हमें और बस थोड़ा थोड़ा जितने भी साइज़ की आपको गोलियाँ बनानी है, उतनी बनाते रहिए। छोटी बड़ी जैसी भी बनानी है। और बस अगर आप हाथ में थोड़ा सा चिकना नहीं करेंगे ना, फिर ये बनेंगी नहीं गोलियाँ। देखिए सभी गोलियाँ बन करके तैयार हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, मेरा सपोर्ट करें। और इस पर मैंने स्प्रिंकल कर दिया है लास्ट में पिसी हुई शुगर। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं, टेस्टी लग रहे हैं। Thank you for watching.